नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे कि लाइब्रेरी में न्यूज़पेपर का क्या इम्पोर्टेंस होता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक, इसको पीरियोडिकल्स बोलते हैं। पीरियोडिकल्स उस चीज़ को बोलते हैं जैसे जो दैनिक या साप्ताहिक या मासिक रूप में हमारे लाइब्रेरी में चीज़ें आती हैं, जैसे बुक्स हो गई, न्यूज़पेपर्स हो गया या मैगज़ीन्स हो गया, जर्नल्स हो गया। तो न्यूज़पेपर भी एक तरह का पीरियोडिकल्स है जो पर डे हमारे लाइब्रेरी में आता है। तो इस तरीके से जब न्यूज़पेपर पहली बार आता है हमारे लाइब्रेरी में तो हम सबसे पहले उसमें <clears throat> स्टैम्पिंग करते हैं। लाइब्रेरी न्यूज़पेपर लिया, उसके सबसे ऊपर हम स्टैम्पिंग करते हैं। स्टैम्पिंग करने का बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, जिससे अगर कोई बाहर से न्यूज़पेपर आए तो फिर वो इसमें मिल ना सके। अगर कोई बच्चा न्यूज़पेपर ले आया लाइब्रेरी में और उसने बोला कि नहीं नहीं, ये न्यूज़पेपर तो मेरा है, तो इसीलिए हम स्टैम्पिंग कर देते हैं। और दूसरा, हम रिकॉर्ड भी रखते हैं न्यूज़पेपर का। पीछ जो एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है न्यूज़पेपर। कई बार किसी रिसर्च के लिए या अन्य किसी कार्य के लिए लोग अक्सर पुराने न्यूज़पेपर्स भी मांगते हैं, तो हमें रिकॉर्ड भी मेंटेन करना होता है। तो स्टैम्पिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है न्यूज़पेपर में। इस तरीके से ऊपर एक स्टैम्पिंग कर देते हैं। उसके बाद फिर हम स्टेपल करते हैं कि पेजेस ना बिखरें, क्योंकि हमें स्टॉक मेंटेन करना होता है। तो सबसे पहले सबसे ऊपर एक स्टेपल करते हैं, फिर बीच में एक स्टेपल करते हैं और फिर सबसे नीचे एक स्टेपल करते हैं। तो स्टैम्पिंग के बाद स्टेपल ये दूसरा बड़ा टास्क होता है। ये देखिए, यहाँ एक स्टेपल, और हमें न्यूज़पेपर खोलने की भी ज़रूरत नहीं, यहाँ तीन तीन जगह पे स्टेपल हो गया। तो ये बेहतरीन है। ये तीनों जो स्टेपल हो रहा है, ये हम जब स्टॉक मेंटेन करते हैं, रखते हैं, तो फिर ये बिखरता नहीं पेजेस। और कई बार कुछ बच्चे के ऐसे होते हैं जो एडिटोरियल्स लेकर चले जाते हैं, तो ऐसा भी कोई नहीं कर पाएगा स्टेपल से। हालांकि जिन्हें ले जाना हो तो चोरी कर सकते हैं, बट पेजेस बिखरे ना, कोई उल्टा सीधा पेज ना लगाए, इसलिए हम स्टैम्पिंग करते हैं। अगला जो प्रोसेस होता है उस उसके बाद हम इसको रखते हैं कि वहाँ से लोग ले सकें। तो इसको हम सेल्विंग बोल सकते हैं। एकदम अच्छे से सारे न्यूज़पेपर्स को रख देते हैं कि जिससे वो दिखाई पड़े। और वहाँ से, और ये भी हम इसमें ध्यान देना होता है कि किस तरीके से अंग्रेज़ी का न्यूज़पेपर एक साथ हो, हिंदी का न्यूज़पेपर एक साथ हो। और अगर हमने ऊपर अंग्रेज़ी का न्यूज़पेपर रखा, फिर नीचे हम हिंदी का न्यूज़पेपर रखते हैं। उसके बाद जो पुराने न्यूज़पेपर्स होते हैं, हम लोग इस तरीके से हम लोग लाइन से लगा देते हैं और न्यूज़पेपर का नाम भी लिख देते हैं। जैसे हिंदुस्तान टाइम्स हो गया तो इसमें पूरा, इस पूरे रैक में हिंदुस्तान टाइम्स की होंगी, फिर टाइम्स ऑफ इंडिया की होंगी, फिर हिंदू ट्रिब्यून, दैनिक जागरण, भास्कर दैनिक, ये सारी चीज़ें इस तरीके से करते हैं। तो न्यूज़पेपर का इतना काम होता है। उसके बाद ये जितने भी न्यूज़पेपर्स बच जाते हैं उनको हम लोग गोदाम में रख देते हैं। जैसे कुछ दिनों का ही न्यूज़पेपर, जैसे तीस दिन, चालीस दिन ऐसे न्यूज़पेपर हम यहाँ पे इन बॉक्सेस में रखते हैं, यहाँ पे इन बॉक्सेस में रखते हैं। उसके बाद क्या होता है, उस उन सारे न्यूज़पेपर्स को गोदाम में रख देते हैं। जब बहुत पुराने न्यूज़ पेपर हो जाते हैं, पूरा गड्डी इकट्ठा हो जाता है, तो फिर हम उसका उसका हम नीलामी कर देते हैं। हम एक लेटर निकालते हैं कि हमारे यहाँ न्यूज़पेपर्स है, जो ज़्यादा बोली लगाएगा उसको हम फिर हम बेच देते हैं। तो ये न्यूज़पेपर है, इसको पीरियडिकल्स बोलते हैं। तो मुझे लगता है आपको अच्छा लगा होगा। तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ होता है किसी भी लाइब्रेरी में या किसी भी आ, ऐसी संस्था में जो हमें इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड करती है। So thank you.